आज कोई बहतरीन युनिवर्सिटीज की बात करे तो दिमाग में आते हैं आक्सवर्ड, ये और केम्रज जैसे नाव लेकिन एक कमाल की बात बताँ करीब पंद्रह सो साल पहले कहानी कुछ और ही थी क्यूंकि तब भारत में थी एक ऐसी युनिवर्सिटी जो आज दुनिया की सबसे पुरानी युनिवर्सिटीज में से एक है नालंदा नालंदा शब्द तीन शब्दों से बना है ना प्लस आलम प्लस दा इसका मतलब है एक ऐसा उपहार जिसकी कोई सीमाना हो वाकई जैसा नाम वैसा का इस युनिवर्सिटी में ग्यान का भंडार था यहां सिर्व धार में ग्रंथ ही नहीं बलकि लिट्रिचर, फियोलिची, लॉजिक, मेडिसिन और फिलोसिफी जैसे कई सब्चेक्ट्स पढ़ाई जाते थे और तो और हर सब्चेक्ट का भर पूर ज्यान देनी के लिए बनाई गई थी नौ मन्जिला लाइप्रेट्ट्स जिसमें लाक दो लाक नहीं, नब्बे लाक से भी ज्यादा बुक्स और मैनिस्क्रिप्स थी ये युनिवर्सिटी साथ सौ साल तक दुनिया को सीख दे दी रही लेकिन नालंदा ने कई बार हमलों की मार को भी जेला आखिरकार बारहवी शतावदी में एक हमले में बख्तियार खिलजी ने नालंदा को जला दिया और माना जाता है कि इसकी लाइब्रेरी तीन महीने तक जलती रही और ग्यान का वो खजाना जो सम्हाल कर रखा गया था दुने में खो गया उस वक्त जब नालंदा कई बुलंदियों को छू रही थी वो एक महा विहार यानि विशाल बौध मठ का हिस्सा थी जिसके खंड हर आज भी 57 एकर में फैली इस साइट में नज़र आते है कुछ रेकॉर्ड्स के मुताबिक नालंदा दरसल आम के बगीचे पर बनी थी जिसी 500 व्यापारियों ने गौतम बुद्ध को तुफ़े में दिया पर आखियोलजी के हिसाब से नालंदा को 5th century BC में गौतकाल में बनाया गया था उसके बाद गौतकाल में इस जगर का और डिवेलपमेंट हुआ और ये एक विहार से साथवी शताप्दी तक महा विहार बन चुका था अलग अलग दोर में यहां कई महान टीचर्स ने पढ़ाया जैसे नाकरजुना बुद्ध पालिता शांत रक्षिता और आर्यदेव और जानते हैं स्ट्यूडिन्स कान थे चाइनीज प्रावला यूंग सांग जैसे कई लोग जो दुनिया भर से यहां खिंचे चले आते थ जीचिता बनुड़ जोगा ग्रवादी यहां कि धन्से जीचिता बियूण से इंसे बड़ाय खिंचे जाया जीचिता